जबलपूर में सीहौरा विधान सभा में टिकेट को लेकर खेस्तान विधाक नंदनी मरावी का लिस्ट में नाम नाने के बाद अर्चना कोर्चे की उमीद बढ़ी है नमस्कार में हुंजना और आप देख रहे हैं दा खबरदार नियूज तो चली शुवात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से मद्यपदेश में भारती जिंदा पार्टी की बची हुई 94 सीटों को लेकर कबायर तेज हो गई है इन सीटों में जबलपूर की भी दो शीटे सामिल हैं जिनने होल्ड किया गया है जिसमें कॉंग्रीस के कबजे में गई हुई उत्तर मद्य विधान सभा और सीहुरा विधान सभा में भाश्पा विधायक नंदनी मरावी की सीट शामिल है वहीं दोनों सीटों में अभी भाश्पा ने अपने प्रत्याशी घोसित नहीं किये हैं भाश्पा अला कमान की चौती लेश्ट में सिटिंग विधायक नंदनी मरावी का नाम ना ने के बाद सीहुरा के अने दाविदारों के उमीदे बढ़ गई हैं दो सीटों में महिला प्रत्याशियों को जनता के बीच उतारा था जिसमें बरगी बिधान सभा से प्रतिवास सिंग और सिहोरा बिधान सभा से नंदनी मरावी का नाम शामिल था सिहोरा विधान सबा में भाशपा से प्रक्तियाशी बनाई जा सकती है अर्चना सिंग जोनकारी के मुताबिक यदि नंदनी मरावी के उपर भाशपा ही का मान विश्वास नहीं जता पाया तो ऐसी सिथी में जवलपूर में सियासी समयकरन के बाद महिला विधाय के बाद किसी अन्य महिला दाविदार को भाशपा टिकेट दे सकती है जिसमें अर्चना सिंग कोर्चे मातर एक सिहोरा से भाशपा के लिए महिला दाविदार है जिन की सीहोरा और कुंडम शेत्र में आदिवासी वोटरों में अच्छी पकड़ है और लगातार वेब पार्टी कारेकरमों में शिर्कत कर रही है वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस में भाश्पा में शामिल हुए खिलाडी सिंग आर्मो अपनी दाविदारी कर रहे हैं बरहाल कुछ दिन बाद ही भाश्पा की अगली लिश्च जारी होगी जिसमें बचे हुए चौरानर पत्याशियों के नाम शामिल होगे जिसको लेकर विधायक नंदनी मरावी सहित अन्य दाविदारों के धर्कने तेज हो गई हैं अब तक लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं कैसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहे हैं दाखबरदार नियूज